Hi friends, welcome back to my channel nash alam. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी शक्कर पारे बनाने की रेसिपी बिना चाशनी, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको डिटेल से बताऊँगी कि इतने Khasta और इतने टेस्टी आप इसे घर में बना सकते हैं और स्टोर कर सकते हैं बच्चों के लिए या फिर शाम की चाय के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो चले आए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। शक्कर पारे बनाने के लिए मैंने बाउल में दो कप मैदा डाल दिया है। मैदे को मैंने पहले ही छान लिया है, आप भी इसे छान के इस्तेमाल करें। फिर आधा कप पाउडर शुगर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे क्वार्टर टीस्पून। मीठे में एक से दो चुटकी नमक ऐड करने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर हो जाता है। तिल ऐड करें वन टेबल स्पून और मिल्क पाउडर ऐड करेंगे two tablespoon. Quarter cup घी ऐड करके इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और घी को मेल्ट करके मेज़र करना है। और तमाम चीज़ों की मेज़रमेंट जो मैंने बताई है ये एकदम परफेक्ट है। इससे बहुत ही Khasta शक्कर पारे बन के तैयार होंगे। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स मैंने मिक्स कर लिए हैं। इसे इस तरह से चेक करें, इस तरह से मुट्ठी बननी चाहिए। इसमें घी की मिकदार सही है। अगर घी ज़्यादा हो जाता है तो शक्कर पारे तलते वक्त टूट जाएंगे या फिर तलते वक्त तेल जज्ब करेंगे। जितनी क्वांटिटी में मैंने आपको घी की मिकदार बताई है ये एकदम परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसे गूंदते जाएंगे। इसकी एक टाइट डो तैयार करेंगे, इसको सॉफ्ट नहीं गूंदना है। इसमें वन थर्ड कप ही पानी का मैंने यूज़ किया है और ये इस तरह की डो बन के रेडी हुई है। इसको पंद्रह मिनट के लिए मैं रेस्ट पे रखूँगी। पंद्रह मिनट हो गए हैं, इसको दोबारा से टाइट हाथों से गूंदेंगे, फिर थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और एक पेड़ा बनाएंगे और इसे हम इस तरह से बेलेंगे। इसको बहुत पतला नहीं बेलना है और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा। ये देखें, ये नॉर्मल सा मैंने बेला है। ये अंदर तक सही से पक जाएगा। अगर ज़्यादा मोटा बेलेंगे तो ये पकते वक्त चीनी की वजह से ऊपर से कलर आ जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। अब इनके पीसेस कर लेंगे। ये छोटे-छोटे स्क्वायर शेप के मैंने कट किए हैं। इस तरह के ये स्क्वायर शेप के होते हैं शक्कर पारे। तो चलें अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। इन्हें डीप फ्राई करेंगे। ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। पहले एक पीस डाल के चेक कर लें तेल या घी कैसा गर्म है। अगर इस तरह से बबल्स उठ रहे हों तो ऑयल सही गर्म है। ठंडे तेल में नहीं डालना है वरना ये तेल जज्ब कर लेंगे। तमाम पीसेस मैंने डाल दिए हैं। कुछ देर इन्हें फ्राई होने देंगे, फिर पलटेंगे और मीडियम फ्लेम पे इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब ये हमें इस तरह के गोल्डन दिखने लगेंगे तो इसे निकाल लेंगे और बाकी के भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए बहुत टेस्टी और Khasta बन के तैयार हुए हैं। आप इसे बना के किसी एयर टाइट जार में सेव कर सकते हैं और एक से डेढ़ माह एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।